Ye Kaun Hai Maine Ise Kahi Dekha Hai.
यही तो बादशाह है।
हाँ?
वादों से अपने मुकरता नहीं, मरने से मैं कभी डरता नहीं।
तो इस तरह का वीडियो बनाने के लिए इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना होगा, जहां पर दोस्तों मैंने काइनमास्टर के प्रोजेक्ट का लिंक दे के रखा है। आपको दोस्तों प्रोजेक्ट को डाउनलोड कर लेना होगा। डाउनलोड करने के बाद साथियों आप इसको ओपन कीजिएगा। जब दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे कुछ इस तरह से काइनमास्टर के अंदर ये जो प्रोजेक्ट है ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएगा। अभी दोस्तों आपको जो ब्लैक वाला बैकग्राउंड है इसको आप यहाँ पे डिलीट करके हटाइएगा। हटाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर गाइस आपको स्टार्टिंग में एक वीडियो को सेलेक्ट करना होगा। मेरे कंडीशन में गाइस यहाँ पर अगर देखोगे तो मैं अपने वीडियो में यहाँ पर कुछ इस टाइप से पहले हाथ हिलाया हूँ, उसके बाद पीछे मुड़कर यहाँ पर मैं देखा हूँ। आप गाइस यहाँ पे कुछ इस तरह से भी एक्टिंग कर सकते हो, या फिर गाइस आप यहाँ पे स्टार्टिंग में कुछ इस तरह से कार से उतरने वाला भाई एक्टिंग आप यहाँ पर कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे हाथ हिलाने वाला एक्टिंग किया हो तो मैंने यहाँ पे इसी वाले वीडियो को सिलेक्ट किया है। सबसे पहले आपको अपने वीडियो को यहाँ पर स्लो मोशन में करना होगा। उसके लिए दोस्तों आप यहाँ पर वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा। स्पीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अभी आप यहाँ पे 0.5 आप यहाँ पर कीजिएगा और म्यूट ऑडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ पे इस वाले वीडियो का जो ऑडियो है यहाँ पर म्यूट कर लेना है। अब साथियों आपको अपना वीडियो को प्ले करके देखना होगा। Then guys जहाँ पर अपना मोड़ रहे उसी जगह पे गाइस ये जो फर्स्ट वाला डॉट है यहाँ पर आना चाहिए। तो मेरा यहाँ पे वीडियो थोड़ा लंबा है इसलिए मेरा उस जगह पे सेट नहीं हुआ है। तो मैं स्टार्टिंग में जो पार्ट है उसको मैं कुछ इस तरह ट्रिम करता हूँ। करने के बाद वापस यहाँ पे मैं वीडियो को प्ले करके दिखूँ देखूँ सॉरी, तो यहाँ पे अभी भी नहीं हुआ, अभी भी थोड़ा यहाँ पे मुझे हटाना पड़ेगा इस आगे का। तो आपको इस चीज़ को ध्यान से देखना है, ठीक है। अगर आप कार से एंट्री मार रहे हो तो जहाँ पर आप गेट खोल के कैमरे की तरफ देखोगे उसी जगह पे गाइस ये जो सीन है वहाँ पर होना चाहिए कुछ इस टाइप से। देख सकते हैं अभी परफेक्ट हो चुका है। अभी गाइस जहाँ पर आपका ये डॉट है ब्लू हो गया। अभी आपको यहाँ पे आके कैंची वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो पार्ट रहेगा इसको आप यहाँ पे हटा लीजिएगा। हटाने के बाद दोस्तों अपने दोनों हाथों के फिंगर की हेल्प से कुछ इस तरह से वीडियो को फैलाइएगा। Then guys आपको यहाँ पे मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर गाइस आपका जिस भी फोल्डर में फोटो है उस वाले फोल्डर को ओपन कीजिएगा। Then guys यहाँ से आपको अपना 12 फोटो को सिलेक्ट कर लेना है। साथियों यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो 12 फोटो है उनको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है, पर यहाँ पे जितने सारे मेरे फोटो मैंने सिलेक्ट किया ये फोटो यहाँ पर मेरा स्क्रीन में एडजस्ट नहीं हुआ है। तो अपनी फोटो को मुझे यहाँ पे पहले फुल स्क्रीन में एडजस्ट करना है। उसके लिए फोटो पे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। कुछ इस वाले ऑप्शन को यहाँ पर ऑन करके अपने दोनों हाथों के फिंगर की हेल्प से यहाँ पर मैं अपना जो फोटो है इसको फुल स्क्रीन में यहाँ पर एडजस्ट कर लेता हूँ। आपका फोटो अगर दोस्तों पहले से फुल स्क्रीन में एडजस्ट किया हुआ है तो ये चीज़ करने का आपको जरूरत नहीं पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर एक नज़र सारे फोटो को मैं पहले एडजस्ट करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे सारे फोटो को मैंने यहाँ पर एडजस्ट कर लिया है। अभी दोस्तों आपको जो फर्स्ट वाला फोटो है इसका जो ड्यूरेशन है जहां पर आपका नेक्स्ट बार ब्लू होता है इतना दूर रखिएगा। Then बाकी एक्स्ट्रा पार्ट को आप यहाँ पे हटा लीजिएगा। इसी तरह से गाइस आपको यहाँ पे जितने सारी फोटो है उनको यहाँ पर कुछ इस टाइप से ब्लू जो ये डॉट है इसके हिसाब से एडजस्ट करनी है, क्योंकि इसी जगह पे बेस मारने का साउंड आता है तो इसी जगह पे गाइस आपका जो फोटो है चेंज होना चाहिए। तो मैं अपने सारे फोटो को यहाँ पर एक नज़र सारे यहाँ पर एडजस्ट कर लेता हूँ।
दोस्तों यहाँ पर आप अगर देखोगे तो मैं यहाँ पे डॉट के हिसाब से मेरे जितने सारे फोटो मैंने यहाँ पे सेट किया है उनको मैंने यहाँ पे एडजस्ट कर लिया है। अभी बारी है दोस्तों फोटो के अंदर एनिमेशन को अप्लाई करने के लिए, करने का सॉरी। उसके लिए दोस्तों फर्स्ट वाली फोटो पे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। अभी आप यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे क्लिप ग्राफिक्स का एक ऑप्शन दिखेगा। आपको साथियों क्लिप ग्राफिक्स वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना है। स्टेयर को आप यहाँ पे ओपन कीजिएगा। एनिमेशन के अंदर गाइस आप यहाँ पे इन, इन एनिमेशन दिखेगा, आपको इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करनी है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों अभी आप इसको ओपन कीजिएगा और यहाँ पर गाइस जो फर्स्ट वाला इफेक्ट है आपको यहाँ पे जो जीरो थ्री है मतलब ये नीचे से ऊपर तरफ जाएगा। जैसे तो यहाँ पर नीचे से ऊपर तरफ फोटो धकेल रहा है। अभी नेक्स्ट वाले फोटो पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिप ग्राफिक्स वाले ऑप्शन को ओपन करके इन एनिमेशन सेलेक्ट करके अभी गाइस इसको आपको ऊपर से नीचे तरफ करना है। देखते ये ऊपर से नीचे तरफ यहाँ पर आ रहा है। अब इस तरह से गाइस आपको यहाँ पे अल्टा पल्टी करके लास्ट का जो चार फोटो है ये एक दो तीन चार, ठीक है, चार फोटो को छोड़कर अपने सारे फोटो के अंदर ये जो इफेक्ट है आप यहाँ पर अप्लाई कर दीजिएगा अल्टा पल्टी करके। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे लास्ट चार फोटो को छोड़ के मैंने यहाँ पे सारे फोटो के अंदर इफेक्ट अप्लाई कर दिया है। अभी गाइस आपको ये वाला फोटो सेलेक्ट करना होगा। क्लिप ग्राफिक्स को ओपन करके इनको सेलेक्ट करके यहाँ पर गाइस आपको जो देख पा रहे हो घूमने वाला है इनको आपको सिलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे दस नंबर को सिलेक्ट किया हूँ। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले फोटो पे आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद इन एनिमेशन को सिलेक्ट करके अभी गाइस आपको यहाँ पे दूसरा उन्नीस नंबर है इसको आपको सिलेक्ट करना है। वापस से गाइस आपको यहाँ पे दस नंबर सेलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद उन्नीस नंबर, कुछ इस प्रकार से गाइस दस नंबर। उसके बाद यहाँ पे लास्ट, सॉरी यहाँ पे गलत जगह में आ गया, हम्म, इनको सेलेक्ट करके यहाँ पे उन्नीस नंबर ये रहा, ठीक है। अभी आप यहाँ पे नज़र मारोगे तो गाइस ये जो दो फोटो यहाँ पर आपको थोड़ा सामने सामने आपको दिखेंगे। अभी कुछ इस प्रकार से इस जगह पे आपको यहाँ पर आना होगा। आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा। मीडिया के ऑप्शन पर क्लिक करके इमेज वाले फोल्डर को ओपन करके यहाँ पर एक व्हाइट कलर का बैकग्राउंड को सिलेक्ट कीजिएगा। सबसे पहले जो बैकग्राउंड इसको फुल स्क्रीन में आप यहाँ पे कीजिएगा। यानी जो बैकग्राउंड है इसका ड्यूरेशन जस्ट इतना ही आप यहाँ पे रखिएगा, मतलब एक फोटो को छोड़ के इतना ही इसका ड्यूरेशन को रख के बाकी एक्स्ट्रा पार्ट को आप यहाँ पे हटा लीजिएगा। अभी इस वाली फोटो पे क्लिक करके अभी आप यहाँ पे ओवरले वाले एनिमेशन में क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर आप फ्लिकर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर दीजिएगा। लीजिए साथियों आपका जो वीडियो है यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो साथियों इस तरह से आप बहुत ही आसान से स्टेप को फॉलो करके आप इस ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर कुछ इस टाइप का वीडियो बना सकते हो अभी दोस्तों काइनमास्टर के हेल्प से। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं हो तो आपको नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर इसी तरह से एडिटिंग से रिलेटेड वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। बाय बाय, टाटा, नमस्कार।